दोस्तों टाइगर श्रॉफ की सबसे पहले फिल्म साल दो हज़ार चौदह में आई थी। इस फिल्म का नाम था Heropanti. दोस्तों इस फिल्म में टाइगर श्रॉफ के साथ कृति सनन लीड रोल में थी। इस फिल्म का बजट पच्चीस करोड़ रुपए था और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर बहत्तर करोड़ रुपए की कमाई की थी और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। फिर इसके बाद साल दो हज़ार सोलह में टाइगर श्रॉफ की फिल्म आई बागी। इस फिल्म में टाइगर श्रॉफ के साथ श्रद्धा कपूर लीड रोल में थी। दोस्तों इस फिल्म का बजट सैंतीस करोड़ रुपए था और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक सौ सत्ताईस करोड़ रुपए की कमाई की और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर इसके बाद इसी साल टाइगर श्रॉफ की फिल्म आई ए फ्लाइंग जट। इस फिल्म में टाइगर श्रॉफ के साथ जैकलिन लीड रोल में थी। दोस्तों इस फिल्म का बजट पैंतीस करोड़ रुपए था और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर छप्पन करोड़ रुपए की कमाई की और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। फिर इसके बाद साल दो हज़ार सत्रह में टाइगर श्रॉफ की फिल्म आई मुन्ना माइकल। इस फिल्म में टाइगर श्रॉफ के साथ नवाजुद्दीन सिद्दीकी और निधि अग्रवाल लीड रोल में थी। दोस्तों इस फिल्म का बजट इकतालीस करोड़ रुपए था और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सैंतालीस करोड़ रुपए की कमाई की थी और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। फिर इसके बाद साल दो हज़ार अठारह में टाइगर श्रॉफ की फिल्म आई बागी टू। इस फिल्म में टाइगर श्रॉफ के साथ दिशा पटानी लीड रोल में थी। दोस्तों इस फिल्म का बजट उनसठ करोड़ रुपए था और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर दो सौ अंठावन करोड़ रुपए की कमाई की और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर इसके बाद साल दो हज़ार उन्नीस में टाइगर श्रॉफ की film I student of the year. दोस्तों इस फिल्म में टाइगर श्रॉफ के साथ अनन्या पांडे और तारा सुतरिया लीड रोल में थी। दोस्तों इस फिल्म का बजट पैंसठ करोड़ रुपए था और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अंठानवे करोड़ रुपए की कमाई की और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। फिर इसके बाद साल दो हज़ार उन्नीस में टाइगर श्रॉफ की फिल्म आई वार। इस फिल्म में टाइगर श्रॉफ और ऋतिक रोशन लीड रोल में थे। दोस्तों इस फिल्म का बजट एक सौ पचास करोड़ रुपए था और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर चार सौ पचहत्तर करोड़ रुपए की कमाई की और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई। दोस्तों इसके बाद साल दो हज़ार बीस में टाइगर श्रॉफ की फिल्म आई बागी थ्री। इस फिल्म में टाइगर श्रॉफ के साथ रितेश देशमुख और श्रद्धा कपूर लीड रोल में थी। दोस्तों इस फिल्म का बजट पचासी करोड़ रुपए था और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक सौ सैंतीस करोड़ रुपए की कमाई की और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। इसके बाद साल दो हज़ार बाईस में टाइगर श्रॉफ की फिल्म आई Heropanti टू। दोस्तों इस फिल्म में टाइगर श्रॉफ के साथ नवाजुद्दीन सिद्दीकी और तारा सुतरिया लीड रोल में थी। दोस्तों इस फिल्म का बजट सत्तर करोड़ रुपए था और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर पैंतीस करोड़ रुपए की कमाई की और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई।